Welcome to the channel Decode History Subscribe कीजिए Decode History Channel को History related topics के बारे में जानने के लिए और bell icon को दबाना ना भूले latest uploaded videos के notification सबसे पहले पाने के लिए Today we are going to discuss about the later mughals in chronological order But before getting into the topic I would like to request my viewers who haven't seen my previous videos on the early mughals to please see that video first as it is interrelated with today's topic and obviously it will help you to clear your concept For videos related with battles and Hindu Rajput Rajas and of course video on the early mughals please don't forget to check the description box as link is provided So now let's get into the topic As mentioned earlier कि बाबर मुघल डाइनस्टी इंडिया में इंस्टाबलिश किया था बाबर से लेके अरंग जेब तक early mughals बोला जाता है और बहादुर शा से लेके बहादुर शा टू तक later mughals बोला जाता है बहादुर शा टू लास्ट मुघल एंपिरर था और उनके बाद मुघल डाइनस्टी पूरे तरीके से खतम हो गया था Early mughals की तरह later mughals इतना active नहीं था क्या reason था इसके पीछे और क्यों मुघल एंपिर डिक्लाइन हो गया हम आने वाले वीडियो में details में discuss करेंगे So now let us discuss about the later mughals in brief बहादुर शा फ्रॉम 16.43 तू 17.12 उनका बर्थनेम था कुतुबुद्दिन मोहमद मुजम शा अलम उनका डेट अब बर्थ था 14th October 16.43 और उनने रूल किया था from 19th June 1707 to 27th February 17.12 टोटल अब 3 यर्थ और 253 देज उनका डेथ हो गया था on February 17.12 at 5 a.m. at the age of 68 बहादुर शा ने कोशिश किया था settlement या समझोता करने का मराथास के साथ राजपूत राजास के साथ भी उन्होंने समझोता करने की बहुत कोशिश किया और शिक्स के साथ भी उन्होंने काफी friendly relationship maintain करने की कोशिश किया था नेक्स्ट इस जहांदर शा प्रम 1661 तो 1713 बर्थ नेम था उनका मुजुद्दिन जहांदर शा बहादुर डेट अब बर्थ था 9 में 1661 उन उनने रूल किया था प्रम 27 फेबरुरी 1712 से 11 फेबरुरी 1713 टोटल 350 देज उनका डेथ हो गया था उन फेबरुरी 1713 at the age of 51 जहांदर शा काफी इंफ्लेंस्ट था उनका ग्रांड विजियर जुल्फिकर खान से नेक्स्ट एम्पिरर इस फरुक शियर प्रम 1685 तो 1719 उनका बर्थ नेम भी सेम था और उनका बर्थ हुआ था उन 20 अगस्ट 1685 में उन्होंने रूल किया था प्रम 11 जानवरी 1713 से 28 फेबररी 1719 तक टोटल और 6 years and 48 days उनका डेथ हो गया था एप्रिल 1719 में at the age of just 33 उन्होंने फर्मन मतलब पर्मिट जैसा होता है उन्होंने वो ग्रांट किया था इस्ट इंडिया कंपणी को in 1717 और जिसके अकॉर्डिंग इस्ट इंडिया कंपणी को help किया था कि वो easily goods को import कर पाए into Bengal और government को custom duty भी pay ना करना पड़े नेक्स्ट एम्पिरर इस रफिउद दराजत फ्रम 1699 तो 1719 उनका बर्थनेम भी same था उनका बर्थ हुआ था अन 30 नवेंबर 1699 और उन्होंने रूल किया था from 20th February to 6th June 1719 total of just 98 days उनका death tuberculosis से या तो उनका murder हुआ था on 1719 at the age of 19 उनका काफी उनका जो रूल करने का टाइम था वो काफी short था total 98 days और वो बहुत ही कम एज में उनका death भी हो गया था at the age of 19 उनके टाइम पे जो शेद ब्रदर्स का rise हुआ था at the age of power brokers next is शाजहन 2 from 1696 to 1719 उनका बर्थ नेम रफियूद दहुला था और उनका बर्थ हुआ था on June 1696 में और उनका रूल किया था from 6th June 1719 से लेके 19th September 1719 तक total of just 105 days उनका death September 1719 में हुआ था at the age of 23 only next temporary is मुहम्मद शाज 1702 से लेके 1748 तक उनका बर्थ नेम था रोशन अक्तर बहादर और उनका बर्थ हुआ था on 17th August 1702 में और उनका बर्थ हुआ था on 17th August 1702 में और उनका रूल किया था from 27th September 1719 से लेके 26th April 1748 तक उनका death tuberculosis की बज़े से हुआ था on April 1748 at the age of just 45 मुहम्मद शा ने शाइद ब्रदर्स की छुट्टी कर दी थी उन्होंने काफी लंबा बैटल लरा था विद्धी मराथास और जिसके वज़े से डेकान और मालवा का कंट्रोल वो खो चुका था उन्होंने नहादर शा का इन्वेशन भी जहला था in 1739 मुहम्मद शा लास्ट एम्पिरर था जिन्होंने काफी एफेक्टिबली एम्पायर को कंट्रोल किया था नेक्स्ट इस अहम्मद शा बहादुर 1725 से लेके 1775 तक उनका बर्थनेम सेम था और उनका बर्थ हुआ था on 23rd December 1725 में और उन्होंने रूल किया था from 26th April 1748 से लेके 2nd June 1754 तक उनका नैचरल रिजन से ही डेथ हो गया था on January 1775 at the age of 49 इनके टाइम पे मुगल पोसेस मराठास के सामने हार गया था at the battle of सिखनदराबाद नेक्स्ट एम्पिरर इस अलंगे टू 1699 से लेके 1759 तक उनका बर्थनेम था अजिज उद्दिन और उनका बर्थ हुआ था on June 1699 में और उन्होंने रूल किया था from 2nd June 1754 से लेके 29th November 1759 उनका मर्डर हो गया था on November 1759 at the age of 60 नेक्स्ट इस शाजहान 3 1711 से लेके 1772 तक उनका बर्थनेम था मही उलमिलत और उन्होंने रूल किया था from 10th December 1759 से लेके 10th October 1760 तक उनका डेथ हो गया था 1772 में at the age of 60 और 61 नेक्स्ट एम्परर इस शाहा अलम्टू फ्रम 1728 तो 1806 और उनका बर्थनेम था अली गोहर और उनका बर्थ हुआ था on 25th June 1728 में और उन्होंने रूल किया था from 10th October 1760 से लेके 19th November 1806 तक उनका नैचरल डेथ हुआ था on November 1806 at the age of 78 शाह अलम्टू बैटल अफ बक्सार में हार गया था नेक्स्ट एम्पिरर इस मोहम्मद शाह बहादूर जहान 4 फ्रम 1749 तो 1790 उनका बर्थनेम था बिदर बक्त और उनका बर्थ हुआ था on 1749 में उन्होंने रूल किया था 31st July 1788 से लेके 2nd October 1788 तक उनका डेथ हो गया था 1790 में at the age of 40 और 41 रोहिला घुलाम कादिर ने उनको as a puppet एम्पिरर बना के बिठा रखा था आवर नेक्स्ट एम्पिरर इस अकबर शाह 2 1760 से लेके 1837 तक उनका बर्थनेम मिर्जा अकबर था और उनका बर्थ हुआ था on 22nd April 1716 में उन्होंने रूल किया था 19th November 1806 से लेके 20th September 1837 तक उन्होंने अपने डेथ के कुछ दिन पहले राजा राम मुहन रोह को ब्रटेइन में भेजा था as an ambassador और उनका डेथ हुआ था on September 1837 at the age of 77 कहा जाता है कि अकबर शाह 2 एक टिटूलर हेट था under British मतलब वो ब्रिटेश के कंट्रोल पे था लास्ट मुगल एम्पिरर इस बहादुर शाह 2 फ्रम 1775 तो 1862 उनका बर्थ नेम था अबू जफर शिराजुद्दिन मोहमद शाह जफर और उनका बर्थ हुआ था 24th October 1775 में और उन्होंने रूल किया था from 20th September 1837 से लेके 23rd September 1857 तक उनका डेथ हुआ था और November 1862 at the age of 87 बहादुर शाह 2 लास्ट मुगल रूलर था और उनके बाद मुगल एम्पायर खतम हो गया था बहादुर शाह 2 को ब्रेटिशर्स ने हटा दिया था और बर्मा भेज दिया गया था अफटर दी इंडियन रेबिलियन आप 1857 So this completes the topic. Today's question is, who was the first and the last ruler of the Mughal Empire? You need to answer this question in the comment section. if you have any doubt or any topic in your mind please feel free to comment me and I'll make sure to upload that topic for you so that's it for today hope to see you all in my next video till then bye take care and please don't forget to like subscribe and share